हलो एंड गुड मॉर्णिंग एवरिवन मेरा नाम है अजे जागलान इजी कॉनॉमिक्स में आप फिर आप सब का एक बार फिर स्वागत करता हूँ आशा करता हूँ आप सभी शकूशल होंगे अपने घर पे तो बच्चों जैसा कि आप सब जानते हैं हम लोग जो हमारे पास बुक नंबर टू थी स्टैट्स उसका थर्ड चप्टर कॉलेक्शन अफ डेटा हम लोग कवर कर रहे थे कॉलेक्शन अफ डेटा क्या जिसके दो important method से census method and sample method of collection of data ये थर्ड चप्टर हमारा इसको हम लोग cover कर रहे थे जो कल का lecture था उसमें हम लोगों ने ये सीखा था कि census method क्या होता है ठीक है उसकी suitability क्या होती है उसके merits, demerits क्या होते है आज के lecture में हम लोग सीखेंगे कि sample method जो data को collect करने का नया तरीका है एक और तरीका है sample method उसको हम लोग सीखेंगे कि sample method क्या होता है उसकी suitability हम लोगों को सीखनी है merits, demerits उसकी हमें दीखनी है ठीक है और उस sample के अंदर कुछ important चीज़े हैं कुछ essential points हैं उनको हम लोग यहाँ पर आज की lecture में जानने की कोशिश करेंगे so आपको बहुत कुछ जानने को मेरेगा आज की lecture में so a lot to know, a lot to discuss as always but before we begin अगर आप हमारे channel पर नए हैं तो channel को subscribe करना बिल्कुल ना भूले और bell icon को press ज़रूर कर लें बच्चे देखो बच्चो bell icon को जरूर प्रेस कर लिया करो उसमें आप लोगों का ही फायदा है क्योंकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करता हूँ तो आपको सबसे पहले notification के माध्यम से medium से आपको information मिल जाएगी कि ये ये वीडियो अपलोड हो चुकी है ठीक है इसी दे bell icon को जरूर प्रेस कर ले ना बच्चो हम स्टार्ट करते है अपना आज का next method sample method कहता है sample method is that method in which data is collected about the sample on the group of items taken from population for examination and conclusion drawn on their basis देखो बच्चो bookish language से पहले आपको में एक journal से definition बता देता हूँ sample sample का मतलब क्या है हमारे पास काफी सारा data है काफी सारे items है उन में से हमने गिंचुन के एक value निकाल ली ठीक है for example मानलो मैं carpet बनाता हूँ बच्चे मेरी carpet की factory है ठीक है तो कोई मेरे पास carpet खरीदने आएगा मैं उसको सारे carpet थोड़ी दिखाऊंगा मैं उसको carpet के एक sample दिखाऊंगा देखो भई ये sample है ऐसा carpet बनाता हूँ तो आप बताओ भई आपको लेना है या नहीं लेना है हम लोग जहां पर काफी सारे items के अंदर से एक sample दिखा दिखा देते हैं ठीक है उससे क्या होता है कि सामने वाले को पता लग जाता है कि बाकी items भी कैसे हैं ऐसा ही यहां पर होता है हम लोग क्या करते हैं जैसा census method में हम लोग करते थे कि universe के सभी items को हम लोग collect करते थे यहां पर हम लोग ऐसा नहीं करेंगे यहां पर काफी सारे similar items में से एक sample उठा लेंगे ठीक है और उसको record कर लेंगे और बाकी सब को उसके equivalent माल लेंगे कि हां बाकी सब भी उसके बराबर ही होते हैं ठीक है और इसी में से जो examination हम लोग को करना है conclusion निकालने हैं वो सब हम लोग यहां से sample की help से कर लेते हैं ठीक है तो यह sample method की basic सी definition थी भी ठीक है और हम इस sample method को day to day life में बे इस्तमाल करते हैं बच्चे आप kitchen में जाएंगे आप लोग क्या करेंगे बच्चे जितने भी अनाज हैं अनाज के दाने हैं आप लोग अनाज लेने चले गए बोरी में अनाज होते हैं बहुत सारे बहुत सारे दाने होते हैं कि आप हर एक दाने को निकाल के check करते हैं नहीं आप थोड़े से मुठ्थी में निकाले हैं चेक कर लेंगे हाँ भी ऐसा नाज है ऐसे दाने हैं ऐसे grains हैं तो आप पूरी बोरी खरीड लेते हैं अच्छी लगी तो ठीक है तो यह उसका एक perfect example था अब इसकी suitability भी है कि यह method, sample method कहां कहां suitable होता है कहां कहां इसको इस्तमाल करना चाहिए ठीक है, सबसे पहले The size of population is very large जहां पर population का size बहुत बढ़ा हो ठीक है दूसरा, very high degree of accuracy is not needed जहां पर हमें कि data बहुत ज़ादा accurate हो इसकी कोई खास जरूरत नहीं होती ठीक है साइट धर्ड पाइंट में कहता है Intensive examination of diverse items is not required जहां पर हमें अलग-अलग items की perfect knowledge हो या diverse knowledge हो वो भी ज़रूरी ना हो और फोर्ड पाइंट में कहता है जब universe के सभी items एक दूसरे के क्या हो similar हो तो यहां पर sample method का हम लोग इस्तमाल कर सकते हैं बच्ची ठीक है अब हम लोग देखते हैं कि उसकी merits क्या है उसमें क्या-क्या फाइदे है वई सबसे पहले economical देखो जहां पर हम लोग सारा data collect ना करके एक sample collect कर लेते हैं मतलब time कम लगेगा खर्चा कम लगेगा तो मतलब क्या है वो economical है economical का मतलब होता है कि अब ही ज़ादा खर्चा ना लगे time consume करे money को save करे जहां पर savings हो second point में कहता है time saving देखो time तो बचे गई या तो हमें 100 items को collect करना है या हमें 100 items मेंसे जो एक जैसे उन मेंसे एक item collect करना है time कम कहां लगेगा जहां पर हमें एक collect करना पड़ेगा third में कहता है identification of error कि जहां पर हम लोग एक item collect करते हैं तो उसके भिहाब पर हम लोग errors को आसानी से पकड़ सकते हैं ठीक है कहता है because only a limited number of items are covered error can be easily identified क्योंकि हम लोग बहुत थोड़ item cover कर रहे हैं ठीक है माल लो हमारे पास total 1000 units है 101 जैसी 101 जैसी 101 जैसी तो मेरे पास total 10 unit correct होगी ठीक है क्योंकि उन मेंसे सब 101 जैसी है तो मेरे को या तो 1000 मेंसे कोई गलती निकाल नहीं या 10 में से कोई गलती निकाल नहीं कौन सी असान होगी जहाँ पर थोड़ items होंगे ठीक है fourth point में कहता है large investigations जहाँ पर बहुत large investigation हो वहाँ पर sample method बहुत है अच्छे method रहता है choose करना आगे कहता है administrative convenience के administrative convenience के लिए official काम काज के लिए हम लोग sample method का इस्तामाल करते है क्योंकि जब भी हम को official काम करेंगे तो वहाँ पर हम लोग सारे items को show नहीं करेंगे गेने चुने items को ही show करेंगे ठीक है sixth point में कहता है more scientific more scientific का मतलब क्या है बच्चे यह method बहुत जाद़ scientific है कारण क्या है क्योंकि यहाँ पर एक data को हम लोग अलग-अलग angles investigate करते हैं ठीक है क्योंकि अगर मेरे पास 1000 data होंगे उसको मैं अलग-अलग angles से देखो तो बहुत time लग जाएगा मेरा तो एक है तो एक को तो मच्चे से जान सकता हूँ भई ठीक है तो यह इसकी merits थी ठीक है भई देखो यह merits थे इसकी अब हम लोग इसकी demerits करते हैं demerits क्या होती है देखो सबसे पहले तो partial partial क्या है भई कि it is the only a partial investigation of the universe यहाँ पर हम पूरे universe की investigation ना करके बचे पूरे universe का मतलब है वो similar item जो एक जैसे है ना वो सारे यह सारे ठीक है यह पूरे universe की investigation ना करके कुछ गिने चुने हिस्से की investigation कर रहे है ठीक है थोड़े हिस्से की investigation कर रहे है जो पूरे को represent कर रहा है जैसे मालनो इस class में अभी 30 बच्चे बठे है मैं 30 बच्चों में से एक बच्चा नीचे बेज़ दूँ और बोल रहा हूँ कि यह पूरी class को represent कर रहा है भी क्या वो पूरी class होगी बच्चे नहीं representation तो है पर क्या पूरी class उस जैसी ही होगी क्या उस जैसी होशयार होगी क्या उस जैसी नालायक होगी क्या उस जैसी sports में अच्ची होगी क्या उस जैसा उसका nature होगा सबका सेम तो होने से रहा है बच्चे तो partiality के chances यहाँ पर रहते हैं wrong conclusions हम एक data को देखके यह सोच लेते के सारा एक जैसा होगा उसके बिहाव पर conclusions भी गलत निकल जाते हैं wrong निकल जाते हैं वही ठीक है आगे कहता है difficulty in selecting representative samples हमें बहुत मुश्किल होती है ऐसे samples को collect करने में कि कौन सा sample perfectly represent करेगा सभी items को जैसे मान लो यहाँ पर 30 बच्चे बठें अब मैं नीचे कौन से बच्चे को भेजू कि जो पूरी class को आसानी से represent कर दे कि हाँ उसमें पूरी class की एक जैसी qualities हो बड़ा मुश्किल हो जेगा चूज करना है ऐसा मेरे लिए आगे कहता है बच्चे वो कि difficulty in framing a sample किसी sample को frame करने में बड़ी मुश्किल होती है बई framing का मतलब क्या sometime the universe may be so diverse that it become difficult to frame sample items इतने difficult होते है इतने diverse होते है इतने अलग-लग होते है कि उन में से एक को चूज करना बहुत मुश्किल होता है ठीक है मालो मैं यह example आपके लिए सामने फिर रख रहा हूँ आप सब student है मेरे लिए ठीक है आप सब की class एक है student एक है पर क्या और आप सब लड़के भी है भई ठीक है छातर भी है क्या आप सब एक जैसे हैं height सब की एक जैसे है भई क्या सब का जो weight हो एक जैसा है क्या सब का जो figure है वो सब का एक जैसा है नहीं सब के कपड़े एक जैसे नहीं तो और सब हैं एक जैसे भी स्टुडेंटेस आइगे सारे क्लास 11 के तो बताओ representation कैसे हो पाएगा ठीक है मुश्किल रहेगा ना फ्रेम करना लास्ट पाइंट में कहता है specialized knowledge कि इस टाइप के data के अंदर क्या वही सबसे बड़ी demerit क्या है कि knowledge को हमारे पास specialized knowledge होनी चाहिए और जो की बहुत मुश्किल होती है क्योंकि यह technical procedures होते हैं यहाँ पर ठीक है तो यह हमारे पास कुछ demerits थी अब हम लोग cover कर लेते हैं essentials of a sample sample के कुछ essentials कुछ important चीज़ है जो sample के बहुत most important है सबसे पहले representatives कि हमें representative perfect representative चूज करना होता है जो सभी items को represent करें ठीक है कहता है a sample must represent all the characteristics of universe उस एक sample में पूरे universe के universe का मतलब क्या उस जैसे जितने भी items है ना उन सब का proper representation हो उन सब के गुण उसके अंदर विद्यमान हो ठीक है second point में कहता है independent होना चाहिए मतलब क्या all units of sample must be independent of each other in other words inclusion of one item in a sample should not be depend upon the inclusion of some other item in the universe कि जो एक item है वो दूसरे item के ओपर dependent नहीं होना चाहिए वो सब अपने आप में independent भी होने चाहिए क्योंकि अगर एक में कुछ फरक पड़ता है तो सभी पर फरक पड़ता है भी ठीक है आगे कहता है वो के homogeneity के data independent तो हो पर data एक जैसा होना चाहिए यह नहीं है कि मैं पांच पांच कारपेट बेच रहा हूं एक कारपेट भई उसका है red color का एक blue color का एक yellow color का एक orange color का पांच अलग लग color मेरे पास 4-5 color है और और मैं एक color दिखा जेता हूं तब तो representation बनता है, homogeneity बनती, आप लोगों ने वर्ड सुना, 10th क्लास में, homogeneous, जहां पर एक जैसी values हो सारी के सारी, एक जैसा material हो हमारे पास, last month में कहता है, educacy, मतलब, the number of items in the sample should be fairly educated, so that some reliable conclusions are drawn, कि data बिल्कुल educate होना चाहिए, बिल्कुल सही proper होना चाहिए, उसी की help से हम लोग किसी proper conclusion पर पहुँचते हैं, conclusion का मतलब है, बचे, proper result पर पहुँचते हैं, ठीक है, तो यह हमारे पास कुछ essentials है इसके, ठीक है बच्चों, बच्चे, अभी इस method के, sample method के, हम अलग-अलग हमारे पास काफी सारे 5-6 method और हैं, वो भी cover करेंगे, sample method के अंदर में बच्चे, ठीक है, आज के lecture में सर्फ इतना ही, आशा करता हूँ, आपको पूरा lecture clear हुआ होगा, अगर फिर भी कोई doubt रहता है, कोई question रहता है, तो मुझ चैनल को subscribe करना बिल्कुल जरूर करें बच्चे, और bell icon को press जरूर कर ले, thanks for listening and जय हैंद